अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे और जहाँ भी होंगे मज़े से रह रहे होंगे। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं degi mutton pulao। बहुत ही मज़े का डिलीशियस बनता है, झटपट से बन जाता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले। Degi mutton pulao बनाने के लिए मैंने एक कप चने मैंने जिन्हें ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दिया था। आधा किलो मटन यूज़ करेंगे, तीन पाव के करीब हम चावल यूज़ कर रहे हैं जिन्हें मैंने पहले से भिगो के रख दिया था। दो मीडियम साइज़ प्याज बारीक कटे हुए, आधी प्याली दही की, दो मीडियम साइज़ टमाटो बारीक कट किए और थोड़ी सी जो है हम इमली यूज़ करेंगे और बाकी के स्पाइसेस जो है हम आप लोगों को साथ साथ बताते जाएंगे। सबसे पहले हम चने बॉयल करेंगे। चने को मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया ताकि हमारा टाइम भी बच जाए और हमारी रेसिपी भी जल्दी से झटपट से बन जाए। प्रेशर कुकर को हम तकरीबन 12 से 15 मिनट के लिए बंद कर देंगे। तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं, हमारे चने अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। अभी हम किसी दूसरे पैन में इनको ट्रांसफ़र कर देंगे और इसी प्रेशर कुकर में थोड़ा सा हस्बे ज़रूरत हम कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे और उसमें बारीक कट की हुई दो मीडियम साइज़ प्याज इसमें ऐड कर देंगे और इनको हमने लाइट ब्राउन होने तक कुक करना है। प्याज लाइट ब्राउन हो चुके हैं तो हम इसमें one tablespoon ginger garlic paste add कर देंगे और इसके साथ साथ हमने जो हाफ के जी मटन रखा हुआ था बोनलेस वो भी हम इसमें ऐड करेंगे और तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए इसको कुक करेंगे। तीन से चार मिनट कुक करने के बाद अभी हम इसमें हस्बे ज़रूरत नमक ऐड कर देंगे। आप लोगों को जितना पसंद हो आप ऐड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ हम इसमें साबुत गरम मसाला भी ऐड कर देंगे और इसको भी तकरीबन एक से आध मिनट के लिए कुक करेंगे। नमक ऐड करने के बाद अभी हम हम वन टेबल स्पून जो है लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और इसको भी एक आध मिनट के लिए कुक करने के बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ टोमेटो जो हमने बारीक कट करके रखा हुआ था, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके साथ साथ हमने जो आधी प्याली दही की रखी हुई थी वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी आप देख रहे हैं कि हमने प्रेशर कुकर को जो है बंद करना है तो थोड़ा सा जो है हमें पानी की ज़रूरत है। इसमें एक लेमन जूस भी ऐड कर देंगे और इसके साथ हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि हमारा मीट जो है वो अच्छे से गल जाए। अभी हम प्रेशर कुकर को तकरीबन 20 मिनट के लिए कवर कर देंगे ताकि हमारा मटन जो है वो अच्छे से गल जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मटन जो है वो अच्छे से गल चुका है। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट जो है हमने सब कुछ जो है ऐड किया था। अभी हम इन सारी चीज़ों को जो है एक दूसरे पैन में पतीले में ट्रांसफ़र कर देंगे। जो हमने चने भिगो के रखे हुए थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और अभी लास्ट में हम इसमें ऐड करने वाले हैं जी नेशनल वालों का pulao मसाला। उससे जो है हमारे pulao का टेस्ट बहुत ही मज़े का और कमाल का बनता है। वो भी हम इसमें तकरीबन एक टेबल स्पून ऐड कर देंगे और इसको तकरीबन हाफ़ मिनट के लिए कुक करेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सारा स्पाइसेस जो है, मसाले जो हैं वो अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस लग रहा है। तो अभी हम इसमें पानी ऐड कर देंगे जितना हमारे चावलों के जो हिसाब होगा उसी तरह से। तो हमने इसके साथ साथ इमली का पल्प भी ऐड कर लिया है। पानी अच्छे से बॉयल हो चुका है तो हम इसमें चावल ऐड कर देंगे और इसको जो है हमने नाइन्टी फाइव परसेंट तक कुक करना है। चावल हमारे नाइन्टी फाइव परसेंट तक कुक हो चुके हैं। आप देख सकते हैं अभी हम इसको दम पे लगाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मज़ेदार degi mutton pulao जो है वो रेडी हो चुका है। इसका टेस्ट भी वैसे ही सेम बनता है। सो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में अपनी प्यारी सी फीडबैक लाजमी दें। तो मिलते हैं नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।